तो दौस्तो आज स्टार्ट करते हैं वो कर रहे थे तो पिछली क्लास मैं आपको बता दिया था एप क्या होती और कैमिकल एक्वेशन यहोती है तो आज हम पढ़ीगे सिंग केमिकल्ट इक्वेशन और एक दो सक्वा wzgl Rand m पूछे थे वह मुझे पता हैं तो मैं आपको बता दूँगा चल चलते कौन से डाउट थे वह एक तो था प्रेसिपिटेशन का बनना जो प्रेसिपिटेशन में क्या होता है प्रेसिपिटेशन मतलब होता है कोई इंसॉलीबल सब्सक्रांस बनता है जब कोई दो आपस में रियक्ट करते हैं तो जो भी हमारा बनेगा रियक्टेंट जब आपस में रियक्ट करते हैं तो जो भी हमारा प्रोड़क्ट बनेगा तो वह प्रोड़क्ट नीचे सेटल डाउन हो जाता है घुला हुआ नहीं रहता तो मैंने जैसे एक्जाम्पल बताया था इंट नाइट रेख कराते हैं तो हमारा बनता है सोडियम नाइट्रेट एन यह बनता है हमारा है तो इसी हो में उस्वेंगा प्रोड़क्ट है है वो क्या हो जाता है नीचे सेटल डाउन हो जाता है इंसॉलीबल होता है वो घुला हुआ नहीं रहता तो अगर ऐसा हो रहा है तो कहीं न कहीं हमारी chemical reaction है ऐसे ही अगर second जो पूछा था color of solution वाला color solution का change हमने दो चीज mix करी है दो चीज reactant हमने mix किये हैं तो जो पहले यह color था रेक्टेंट का वो चेंज हो जाता है दूसरे color में तो इसका मुलब कहीं न कहीं chemical reaction हुई है तो मैं एक example बता दूँ जैसे FESO4 है पिछली class में जो एक्जामपल था वो थोड़ा टिपिकल एक्जामपल था अब जो एक्जामपल देख रहो और FESO4 का यह फैरसलफेट इसका color होता है हमारा green green color का salt होता है यह green color का होता है तो इस जब हम इसे थोड़ा सा heat करते हैं क्या करते हैं heat करते हैं तो chemical reaction होती है और यह तोट जाता है तोट जाता है किसमें F2O3 यह याद करने पड़ते हैं जिसे हम कहते हैं फैरिक ऑक्साइड या आइरन ऑक्साइड एफी किसको कहते है आइरन को फैरसलफेट सल्फाइट और सल्फाइड सल्फाडाइओक्साइड तो इसमें तूटता है तो इसमें जो कलर आता है आपकी बार हमारा वह में रेड़ ब्राउन यह जो तो तो पहले ग्रीन कलर था इसका कलर चेंज हो गया हीट करने पर कैसा हो गया रेड ब्राउन हो गया जो किसका किसकी वहीं से हुआ iío iío 3 बना जो रियक्टेंड रियक्ष्ट ओपर आयग्सेड गया से जो क्या हो जाएगी उपर जाएगी सॉलुशन में नहीं तो यह बचेगा जिसका कलर क्या रहेगा हमारा रैड ब्रॉण कलर रहेगा जैसे जंक का कलर होता है जंक लगता है लोही पे तो यहीं होता है इसको यह अगर इसको हमें हीट करेंगे तो यह बन जाता है तो यह दो थे जिसमें दिक्कत आ रही थी तो अब हम स्टार्ट करते हैं प्रफ इसको यकों कस्टार्ट करता है ज़रूवत क्यों बढ़ती है बैलेंसीं करने कि किसी बी बैलेंसीड को बताया कि एक example दे रहा हूँ मैं chemical reaction का है एक example दे रहा हूँ मैं आपको chemical reaction का H2 plus O2 क्या बनाया है H2O तो अगर हम इसमें देखेंगे H क्या है हमारा hydrogen O क्या हमारा oxygen और यह क्या हमारा water जो इन दोनों से मिलके बना हुआ है तो अगर हम इसमें देखें तो इधर की तरब H कितने है hydrogen 2 इधर oxygen कितने है 2 और इधर hydrogen oxygen कितने है hydrogen है 2 और oxygen है हमारे एक तो इधर आप देखोगे hydrogen 2 है इधर 2 है पर oxygen इधर 2 है इधर 1 है तो हम balancing chemical equation हम इसलिए करते हैं कि ताकि हमारे जो atom है वो reactant में यह क्या हमारा reactant और यह क्या हमारा product reactant और product में जब number of atom जितने भी number of atom है वह बराबर हो जाए तो इसका मतलब हमारे क्या हो जाएगी यह balance हो जाएगी chemical equation तो हमें से balance करना सिखेंगे कैसे हम balance करते हैं कैसे हम atom को इधर दो है तो इधर दो बनाया इधर ओ दो है तो इधर भी दो बनाया तो hydrogen तो इसमें balance है balance और खाए दो hydrogen दो hydrogen oxygen दो है हमें oxygen दो बनाने तो वह हम नंबरों की मदश से करते हैं तो अभी हम देखेंगे तो balancing chemical equation क्या होती है balancing chemical equation होती है equation equation in which number of atoms of different elements are same in reactant and product तो balanced chemical equation कैसे कहते है एक ऐसी equation या एसी equation बोलो या reaction बोलो तो ऐसी equation या reaction तो balancing chemical equation क्या होता है balancing chemical equation होता है जिस ऐसी equation या जिसमें जो number of atoms हमने पड़े हुए है वो क्या है जैसे हमारा है हमारा है हमारा है और मैंने पहले ही बता रहा हूं आपको जो भी आप reaction लिखोगे उसमें वह एक्जिस्ट जो हमारे मॉल्ट उस फॉण में हमें लिखना है जैसे पर फोर में यहनगा है हमारे यहमारे अlington में रहता हैं जो जो और जायए है जैसे fluorine है chlorine है हमने पढ़ा fluorine chlorine तो यह सारे क्या करते हैं जब हमारे atmosphere में रहते हैं तो कैसे रहते है molecule की form में atomic form में नहीं molecule की form में N2 O2 H2 F2 Cl2 तो हम जब भी reaction में इनने दिखाएंगे तो हमें ऐसे ही दिखाना पड़ेगा H2 O2 Cl2 F2 बट ऐसे है नहीं अगर हम जैसे मालों HCl लिख रहा है HCl क्या होता है acid होता है hydrogen chloride तो इसमें HCl2 नहीं लिखिंगे है क्या लिखिंगे है HCl ही रिखिंगे क्योंकि आपकी बार यह क्या है जुड़ा हुआ है hydrogen के साथ बट जब भी हमारा अकेला रहेगा तो हम इसे molecule की form में लिखने है क्योंकि exist ही molecule की form में करता है यह atom तो नाइट्र मॉलक्यूल की form में करेगा nitrogen N2 oxygen O2 hydrogen H2 fluorine F2 और chlorine Cl2 तो कभी भी आप लिखिंगे कहीं पे भी अगर आपको बोल दिया जाए hydrogen लिखिए तो क्या लिखिंगे आप H2 oxygen लिखिए तो O2 तो reaction में क्या अगर हम उसे symbol की form में दिखाएंगे तो कैसे दिखाएंगे H2 O2 Cl2 यह क्या है nitrogen oxygen fluorine hydrogen chlorine का molecule not atom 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 क्या होता है hydrogen atom बोलेंगे तो क्या है oxygen का atom बोलेंगे तो क्या है ओ यह क्या हमारे molecule दो से मिलके बने तो ऐसे ही हमारे यह यह chemical अगर आप कभी reaction लिखोगे तो उसमें क्या होनी चाहिए अगर हम बोलेंगे कि बैलेंस chemical equation कब होगी जब उसमें number of atom जो different element के number of atom है on both side are same in reactant air products यानि both side जो भी reaction है उसके both side reactant product में उसके atom क्या होने चाहिए same होने चाहिए तो इसलिए इसे हम क्याते है क्यों क्या है यह बैलेंस नहीं है क्योंकि इसमें hydrogen कितना है दो ओक्सियन कितना दो इधा कितना है दो और इधार oxygen कितना हो रहा है एक तो हम उसको हम करना सिखेंगे कैसे हम एक equation को balance करते हैं अब यह तो था हमारा balance क्या balancing chemical equation होती क्या है करेंगे कैसे अभी देखेंगे बट balancing chemical equation क्यों करी जाती है क्यों करा जाता है किसी भी equation को balance हम क्यों कर रहे हैं ऐसे भी तरह सकता है s2 plus o2 s2o c plus o2 co2 ऐसे कोई भी reaction हो वह वैसे डारेक्ट लिग दो तो balance करने की जरूरत क्यों पढ़ती है वह हम अभी देखेंगे क्यों हमें जरूरत पढ़ी balance करने की equation को तो हमेशे याद रखना है जब भी आप reaction लिखोगे तो मॉल जो जैसा exist करता है जैसा रहता है atmosphere में जैसे हमें जैसा हमें मिलता है वह तो वैसे ही हम उसे लिखते है अब यह तो हमारे molecule है compound आएंगे तो नाइंत में पढ़ रखाए compound अगर chemical reaction में compound sodium chloride लिखना है तो बताए sodium chloride NaCl silver nitrate agno3 sodium sulphate Na2SO4 कैसे आया वह सब आपको पिछली किलास में ने बताया था तो आपको चार्ज याद करने कि why balance chemical equation is done क्यूं हम balance chemical equation को balance करते हैं तो equation को balance इसलिए करा जाता है आपने नाइंत में एक law पढ़ा था law of conservation of mass law of conservation of mass हमें क्या बताता है कि mass can neither be created mass can neither be created nor be destroyed कि जो हमारा mass होता है वो हम क्या करता है mass को ना हम बना सकते हैं ना हम उसे खतम कर सकते हैं mass can neither be created nor be destroyed तो इसलिए हमें किसी भी equation को balance करने की जड़त पड़ी क्योंकि अगर मैं आपको s2 plus o2 s2o जो अभी reaction लिखी थी उसमें बता हुआ तो s2 plus o2 क्या मनाता है s2o मनाता है तो अगर मैं इस reaction में बता हुआ तो अगर मैं लिखूँँ है और o aç कितने reactants के side हमारे कितने हैं 2 और reactant के side कितने हैं दो और oxygen कितने हैं टो हमें क्या करना है हमें क्यूं करते हैं मैंने बताया क्यूं हमें बराबर करना है रियक्टेंट और प्रोड़क्ट में एटम को क्योंकि law of conservation of mass कि जितना हमने रियक्टेंट लिया है प्रोड़क्ट में भी हमें उतना ही मास मिलेगा यानि जैसे मैंने अगर एक किलो आटा लिया है उससे मैं रोटी बनाना चाहता हूं तो जितना हमारा आटा ह होगा उतने से रोटी भनेती है अगर हम रियक्टेंट लेंगे रियक्टेंट हमारे जितने मास होगा उतना ही प्रोड़क्ट का अनचि है हैं जैसे हैसे ह्य सब्स si है कितना होता है है हुट कितना होता है है और इव हुप टेखम की है ठेटने हो सा मतालओ चूडरओ में ऑगसीचते स developments कितने है तो सके स्टमेड नहुंट है ढें कि गर तो अगर इदन संगे कितना और है टारा साथिव कि TOM कि प्लस दो चौत इस तो इसा तो हो नहीं सकता क्यों कि लॉअ सब्सक्राइब में इसे लिए हम इसको क्या गरते हैं रिदेंस तो इसको क्या गरते हैं बैलेंस करने यह मैं दो तरीके से बता हुँआ अपको बैलेंस पहला करने क्या है हमें करना है हमें कर देखे हैं अधर पर लिक्राइब है और यहांगे आपके चया नार यहां रहा है तो इसे वह यचने हमारे पास 2 reactant पे और product reactant में हमारे ओके 4 da है यग्स हीं कितने हैक तो एक हम कहाएं हम इसन आगे हम इसा बैलन स करだुंगी तो hydrogen अधिक है जाएगा आजmers ऐते हैं कि अफ्म कितने हैं कि इसन पर दो इसे दो फिंद्स हैं हुआ है number की मदश से balance करना है हमें आगे multiply करना है आगे इनके आगे ना कि इसको change करके इसकी जो atomicity जिसे हम कहते हैं उसको change नहीं करना है हमें क्या करना है आगे multiply करना है इनके आगे तो अगर मुझे मैंने हाँ पर change किया है प्रोडक्ट में टू से गए चार अब इसको चार यह चार हो गए तो इधर भी चार होना चाहिए तो कि हाइदर फिर दो या उदर चार हो जाएंगे तो इसको भी चार करने के लिए मैंने किसे होचगी है कैसे किया हमें हमें है कि कौन से हमारा है hydrogen कितने है दो oxygen कितना है थो अगर हम इसे balance करना चाहे तो इदर तो एक पहले दो-धो थे 1-2 हमने क्या किया से कर दिया वो सब मल्टिप्लाइब कर और मैं हमें हैडेजन क्याला राध तो से मल्टिप्लाइब फिरन पृट्र तो इस अ फेस्ट ऑफ चेस्ट और 2, 2 office हम आ sill कরा है किसी भी एक्वेशन को और जो नंबर आरा इसे हम कहते है स्टोश्यो मैंट्रिक को एफिसियंट तो याद रखने की जड़रत नहीं है वैसे बस यह बोल जाता है स्टोश्योमेट्रिक और गॉफिजेंट जो नमबर से मुल्लिप्लाइब कर रहे हैं सारे यह भी इस टोश्योमेट्रिक और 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 और ऐसे घर के लिए आपको क्राम करने के लिए दूंगा जो दसबारा एक्वेशन जो भी होगी यह हमारे ऐसे हम BALANCE करेंगे क्यासे हम बैलन्स करेंगे इसको जल्दी से लिख लेजेve को क्यों करते हैं reliable कि ऑ-क्करेशन को क्या करते हैं ambigu normal गाल और मास केक्षार धर्व चार इकन युड होता है चीजाँ डिश्न युड हो Хорошо देखो चार एच कितने है चार चार हो गया ऑक्षिन कितने है दो तो 32 कितना हो जाएगा 36 तो इधर भी कितना हो जाएगा 32 प्लस 4 36 तो हम मास्स सेम हो गया मास्स सेम हो गया तो इसका मतलब क्या है कि law of conservation of मास्स पूरी तरह फॉलो कर रहा है हमने से balance कर चुके हैं तो balance करने देखने का यह भी तरीका होता है कि अगला कोशिशन करते हैं क्या होता है कि तो अगला कोशिशन है हमारा ए एल प्लस एफ़ी टू ओ थ्री ऐसे एक्वेशन मैंने दे दिया आपको एफ़ी प्लस ए एल टू ओ थ्री यह reaction है इसको हमें क्या करना है balance करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले सिंबल लिखना है जो जो हमारे है यह आपे तो पहला क्या है इन्प एक्षंट करना है तो बैस क्ヤilion के कितने कितने अलिमीनियम कितना है एक कि कुछने है थmesi मेंडों और उकसिए कितने हमारे कि और हैं हमारे तीन एफ्य को आयरन कियते हैं ठीक है तो अगर हम देखेंगे से बैलेंस करेंगे तो देखो इथर क्या है एक डारेक्ट भी आप बैलेंस कर सकते हैं बिना इसके किये जो शॉर्टकट मेथाड बोल लो कुछ भी बोल लो पर डारेक्ट करना ज्यादा असान रहता है आप कोई भी एक्वेशन ले लो उसको डारेक्ट करो हो न्यक्त को relative जैसे ौसे कर रहा हूं आल्यूमिनियूम फ्लस फी तुो थ्रीछ को कर तो हमें बैलेंस करके दिखाने कैसे और बैलेंस करके दिखाने कैसे और बैलेंस चैमिकल इक्वेशन आपकी ट्विल्फ जब भी आज अब तक आप साइन्स वड़ोगे आपको हमेशा chemical equation जो भी आप लिख रहे हो उसे हमें क्या करना पड़ेगा हमेशा balance करना पड़ेगा तो यह हमारी balancing equation अब मैं तीसरा question बताता हूं डारेक्ट से बताऊंगा और ऐसे ही बताऊंगा कैसे करेंगे तो अगला question है हमारा FeCl3 plus NaOH तो इसको अगर हम देखेंगे इसका बनता है हमारा FeOH का whole thrice plus NaCl तो यह हमारा Ferric chloride iron chloride बOL सकते हो sodium hydroxide Ferric hydroxide Ferrari क्यूं बोलते है क्यूंकि three वाला यह iron Ferrous होता है plus 2 वाला जब FUH का whole twice होता तो बोलते है Ferrous hidroxide यह क्या है ferric hydroxide iron Oxy hydroxide बोलो तो यह क्या होजाएगा हमारा क्य आइस इसे balance करना तो पहले direct से कर देते लेकरे तो पहले मैंने f e कितने है एक अगर हम देखें f e है एक c l है एक na है एक o है एक h इसमें 5000 तो अगर हम देखेंगे इससे ऐसी आरण कितना है इदर एक धने कितना है एक ही एक है c l कितना है c l उतीन इधर कि दरफ इसे come in i ami कितने है इधर एदर इने हैं इधर कितने हैं कि वों कितने हैं इधर एक इधर old कितने हैurm जडिम और है मितารश का मतलगर मतलट है जडिर एच इज सब्सक्राइब करे preworld & हमारा तीन इदर क्या एक तो multiply by three तीन कर दिया तो इदर भी तीन से multiply करना पड़ेगा उपर उपर भी तीन से multiply करना पड़ेगा उपर तीन अब sorry बाद में करिएगा जब पूरा एक बार हो जाएगा तो इदर अगर तीन हो गया 3 से multiply कर दो तो na भी कितने हो जाएंगे हमारे 3 हो जाएंगे तो na भी कितने हो जाएंगे हाँ पर तो यह क्या हो गया हमारा 3 हो गया क्या हो जाएगा हमारा c l कितने हो गया 3 क्योंकि हाँ पर क्या थे 3 c l हमारे पास कितने है 3 इधर कितने थे 1 CL कितने है हमार बस 3 इधर कितने है 1 तो multiply by 3 करके मैंने क्या कर दिया CL को भी 3 करती है अब CL पर multiply किया है तो यहाँ पर आगे सबसे आगे 3 multiply होगा आगे 3 multiply होगा तो एने भी कितने होगा है 3 तो एने क्या है यहाँ पर 3 तो एने कितने हो गए हमारे तीन हो गए अब एने इधर तीन है तो इधर भी तीन से मल्टिप्लाइए होना चीए क्योंकि इधर तीन करना है तीन से मल्टिप्लाइए हो गया तो कितना हो गया तीन हो जाए गए तीन से multiply कर दिए ओ कितने हो गया हमारे फिर तीन हो गया तो हो कितने हो गया हमारे क्यों कि यह तो और इख कितने हो गया हमारे तो अबर और इखंगे तो किया यह equation balance हो चुकी है क्योंकि इस आयरन कितना एक Cl कितने है हमारे 3-3 sodium है 3-3 oxygen भी 3-3 और hydrogen भी 3-3 तो देखिएंगे तो Fe 1-1 Cl कितने है 3-3 Na है 3-3 O है 3 H b 3, O 3-H b 3 तो ऐसे हम balance कर देंगे इस equation को direct method भी हमारे पास है direct method से कैसे करेंगे FeCl3 plus NaOH इसमें आपका time ज़्यादा लगेगा direct method में जल्दी भी हो जाएगा NaCl कैसे Iron कितने है 1 इधर भी कितने है 1 Cl कितने है 3 इधर कितने है 1 sodium कितने हो गए 3 Na मतलब कितने हो गए 3 इधर 3 से multiply किया जिसके वेशे O कितने है 3 O कितने है 3 H कितने है 3 तो ऐसे हमारे यह balance हो गई तो ऐसे भी आप कर सकते है एक एक element उठाए सबसे पहले start किजिए Iron से Iron सेम फिर उसको हर एक element को देखे यह दर उदर सेम है नहीं और अगर फरक पड़ता है जिसकी वेशे अगर पहले वाले पर फरक पड़ा तो दुबार से उससे start करने है तो ऐसे हमें balance करनी है ऐसी ही अगर हम देखते है बिटा दू इससे ऐसी अगली chemical reaction जिसे हमें balance करना है हमेशा हर chemical equation को balance करना पड़ेगा N2 प्लस H2 NH3 इसको हम क्या करेंगे balance करेंगे चलो इसको आप करना balance अगला करते है simple है इसको balance करना ऐसी अगला देखते हैं हम Ns3 प्लस O2 NO2 प्लस H2O तो अगर हम इसे direct method से देखींगे N कितने है 1 इदर कितने है 1 H कितने है 3 H कितने है 2 अब H यहाँ पे 3 है H यहाँ पे 2 है अगर मुझे H को same करना है तो मैं क्या करूँँगा इदर 3 से multiply इदर 2 से multiply ताकि 6 6 हो जाए H को अगर मुझे same करना है इदर 3 थे इदर 2 थे तो मैंने 3 से किया इदर 2 से किया ताकि 6 6 हो जाए तो H हो गए 6 बट इसकी वेज़ से N कितने हो गए 2 तो मुझे 2 से क्या आपकरना पड़ा N को multiply अब N 2 हो गए N कितने है 2 H कितने है 2 3 थे 6 2 3 थे जा 3 2 थे 6 ओ कितने है 2 इदर कितने है 2 थे 4 प्लस 7 वो 4 प्लस 3 यानि 7 ओ कितने है total 7 तो इदर कितने है 2 अब मुझे 7 करना है तो अगर मैं 7 भाई 2 से multiply कर दू 7 भाई 2 से multiply किया तो क्या हो जाएंगे 2 से 2 कर जाएगे 7 तो वही चीज़ है कि 7 यह है क्या हम करते क्या इससे इसको multiply करते है 7 भाई 2 को multiply कर गए 2 से क्या हो जाएगा 7 तो ऐसे हम balance करेंगे इस chemical equation को directly अगर हम इसे उस method से करें तो इसको मैं निटा देता हूँ आगे तो अगर हम उस method से करेंगे तो n है एक नाइटरोजेन है एक हैडरोजेन एक ओक्सजेन है तो फॉई से एक इन उदर एक है तो इसको छेड़ा नहीं है एक कितने है तो मैं क्या करूँा मैं करूंगा इधर 2 से multiply कर दिया इधर 3 से multiply कर दिया ताकि 6 हो जाए तो इधर 3 से multiply कर दिया इधर 2 से multiply कर दिया तो n कि इसकी वेज़ से क्या हो गए 2 हो गए तो इधर भी हमारे कितने हो जाएंगे एन दो करने पड़ेंगे दो कर दिया अब ओ की बारी आई ओ में भी चेंज आया इदर क्योंकि ओ अब कितने हो गए वह हमारे हो गए 3-1 यह हो गए 7 तो मिझे 7 बनाने तो मैं क्या करूँगा 7 by 2 से स्टो मैं कितना आ जाएगा 7 तो हमारे सेंट करते हैं चाहिए पैसे और आपको देखना नहीं है बार बार यह बनाना नहीं है इसमें आपको देखना है पहले कि क्या चीज़े हमें लिखनी है फिर उसके बाद multiply करना है अगर इस पर change हुआ है अगर हमने आगे multiply किया तो n तो change होई है साथ साथ ओ भी change होंगे ऐसी अगला question है हमारा तो उपर वाला question करना है n2 plus s2 plus n3 बना रहा है simple question है इसलिए मैंने अभी नहीं करा है mno2 plus hcl बनाता है हमारा mncl2 plus cl2 plus h2o यह हमारी reaction है इसको हमें balance करना है mno2 plus hcl mncl2 plus cl2 plus s2o होई यह हमारी reaction है म simplement कितना एक मैंन कितना एक को कितने हैं दो कितने हैं कर दे हुआ है कितना एक है सील कितने हैं हमारे चार तो तो हमने कुछ नहीं किया है सबसे बहुत ज़हें मैंने इक है स्टार्ट करो प्हाले से स्टार्ट करो पहले वाले यहीमें पहले से करो मिनसी में पाया पीर आगए नहीं है बट अगर उसकी वज़े से mn पर फरक पड़ जाता तो हमें दुबार से mn पर multiply करके mn को same करना पड़ता तो थोड़ा दिमार लगाना है कि जब भी हम chemical reaction करने हैं पहले element लो पहले element के बाद दूसरे पर जाओ तीसरे पर अगर उसकी वेले से आगे वाले कितने हैं हमारा एक है हमारा एक है हमारा दो है हमारे दो है हमारे हमारे दो चार है तो मन कितने हैं हमारे मन हमारा एक एक तो यह तो बैलेंस है पहले से ही ऑक्सियन है दो इधर दो से मुटिप्लाइ करना पड़ेगा तो दो से मुटिप्लाइ कर दिया ठीक है दो से मुटिप् से में पला करना पढ़ेगा है चार से में पिला इसकी वए से सील चार हो गए तो एसको मैं क्य कर दें चार हो गए अब तो ये ये भी चार, ये चार, ये चार, ये दो, ये दो, ये एक, ये एक, तो ऐसे हमें बैलेंस करना है किसी भी chemical equation को, ऐसे ही मैं last question कराता हूँ, फिर उसके बाद मैं question 1 लिखे होंगे, आपर question, जो सारे आपको करसे करना है, जितने भी question यहाँ पर है, फिर अगर किसी को दिक्कत आत में वो नंबर लिख देना है 1 2 3 पर मुझे यह वाला समझ नहीं आया तो मैं वाला बता दूँगा अगली क्लास में है तो अगला कोशन है हमारा अगला कोशन है एफ फी वह स्वरी अगला कोशन लेते हैं लेसstate कैते हैं अलि me ini represent और माँ शॉटिएन ह्द्रोखसाइड तो यह हांता है हमारा अंगला क्ली फिल्कारखक STE AR सोडियं के दोला वक्राटकान कर दोलाक्राइट में चालीं कि स्वरी बतानी विल्केशन है दीशन है टॉन क्यांत से स्टार्ट करें तो अगर हम देखिंगे तो एल कितना है अगर हम डायट देखें तो एल दो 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 से हम यह दो से पडाय कर दिया इसके डायट इस सब्सक्राइब सो ले लो जर्मिंगे आपको S को लेना है सब्सक्राइब सन्सेंरा 6 से multiply है तो ही दर कितने है 6 इधर ओएच कितने है थ्री टूजा 6 डायक पूरा भी ले सकते हो आप जब डायक कर रहे हो तो आपको बस ही है समझ रहा है कि एटम से मोने चीए अब तुम अपने दिमाग में चाहे पूरा पूरा का पूरा ले लो ओएच ले लो या ओ लेके और पूरा लेके करोंगे ज्यादा असान देगा तो वेच कितने है इधर ओएच कितने है थ्री टूजा 6 तो हमारी क्या हो चीकिए बैलेंस हो चीकिए एक्षे एसे ही अगर हम डायक किसको ना करके इंडायट करेंगे तो ज्यादा आसान तब होगा जब हम क्या लेने कोई आप अपके दिमाग है कैसे आप करते हो तो कितने 2 इधर 1 तो मैंने 2 से multiply कर दिया 2 से multiply आगे दिखा दिया इसकी वेसे OH कितने हो गए 6 तो मैं OH को change कर देता हूं गोला मार के कि अभी कितने हो गए 6 इस के बाद आते हैं यह सो 4 पर यह तो 2 हो गए इसको इसको काट के मैंने कर दिया 6 मैंने इदर कितना है एक है इदर कितना है हमारा 6 तो मैं इसके वेज़ यह तो हमने किया यह खुद बाखुद हुए तो मैं गोले से दिखा दिया यह खुद बाखुद हुए च्छे हमने आगे लिखना हो और पर आपको कोशन दिखेंगे वह को सारो करने हैं उनमें नमबर लिखा होगा अगे तो एकली घ्लाज में बता दूआ बो नीचे आप कमेंट में लिख दिया गया वहाला नमबर 1234 कौन से नमबर कोशन समझने है तो अग्ला कोशन चलते हैं तो यह है सारे कोशण जो करने आए कोशण को जो सारे कोशण करने एक तो जो कोशन नहीं आएगा आपको नंबर लिख देना है वाला कोशन नहीं हुआ और एलिमेंट का नाम समझने आ रहा है तो एलिमेंट की टेबल थी नाइंट में वह देख लेनी है कि क्या चीज़ है यह आयरन है एफी यह है ऑक्सिजन यह नाइट्रोजन है यह हमारा सोडि कोपर है सी यू तो जब इसको बैलेंस करने के लिए कुछ बच्चे जिन्हें पता नहीं हो तो सी अलग ले लिए यू अलग ले लिए किसी यह हमारा सी है सी यू हमारा एक है और ऑक्सियन हमारा अलग है ऐसे हमारा सी यू कॉपर नाइट्रोजन ऐसे हो गया यह हमारा क्या है और जो नहीं पता होगा जैसे बेरियम है यह पूरा है तो इसको पूरा का पूरा लेना है अगर वैसे एक है वैसे करना है इसे तो इसको बैलेंस करना है और जितने भी यहां पे जैसे अगर मालो कोई reaction है उसमें S2 प्लस N2 लिखा हुआ है और N2 प्लस S2 लिखा है तो बात सेम है उसे वो करने ही जुरूत नहीं है कि यहां पर उस reaction में N2 प्लस S2 लिखा था वो तो कैसे भी हम डाल सकते हैं चीनी में पानी डालो है पानी में चीनी डालो यह जो मैंने बता चाहिएन के तो अगले किलास में आपको जो भी पुछेका उसे मैं बतादूंगा जो भी आंसर होंगे या मैं इसको बैलेंस करें यह यह पर लिखे होई रहेंगे इसारे इसको बैलेंस करके यहां पर रहेंगे तो गुडबाए टेक किया